स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Mi CC9e या फिर किसी भी Xiaomi mobile में यदि आपका Hotspot और वाईफाई काम नहीं कर रहा है और इसमें कनेक्ट करने के लिए आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो किसे कैसे आप इसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को दबाइए और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यदि हम बात करें तो Xiaomi mobile में, हमारे किसी भी मॉडल के Xiaomi mobile में हमें बहुत सारे जो है वाईफाई और हॉटस्पॉट्स के रिगार्डिंग हमें प्रॉब्लम आता है। जैसे कि हो गया वाईफाई जब हम ऑन करते हैं तब हमें क्या होता है, यहाँ पे हमें नेटवर्क वगैरह शो नहीं होता है, ठीक है, नेटवर्क वगैरह शो नहीं होता है या फिर कनेक्ट करते वक्त जो है कनेक्ट नहीं हो पाता है, या फिर कह लीजिए Hotspot हम जब ऑन करते हैं यहाँ पे दूसरे डिवाइस में कनेक्टेड नहीं हो पाता है, ठीक है। और यहाँ पे और भी बहुत सारे जो है हमें प्रॉब्लम्स शो होता है, तो इसे हम कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और साथ ही साथ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं दोस्तों कम से कम आपको एक दो तीन चार पाँच सॉल्यूशन बताऊंगा, पाँच सॉल्यूशन बताऊंगा जिसकी मदद से आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। सबसे पहला सॉल्यूशन है दोस्तों, आप अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा, स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लीजिएगा और उसके बाद में दोस्तों आपका वाईफाई और Hotspot को एक बार कनेक्ट करके देखिएगा काम करता है कि नहीं, ठीक है। कभी-कभी मोबाइल रीस्टार्ट करने पर बहुत सारे प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाता है। Problem Solve हो जाता है तो सही बात है, नहीं होता है कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सेकेंड स्टेप आपको अपना मोबाइल का सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको ढूंढना है आपका मोबाइल में मोर पे चले जाइएगा। मोर पे चले जाने के बाद में आपको एयरप्लेन मोड को एक बार ऑन कर देना है। अभी एयरप्लेन मोड को ऑन करने के बाद में आपका जो है नेटवर्क कम्प्लीटली गायब हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नेटवर्क जो है दोबारा आपको एयरप्लेन मोड को ऑफ कर देना है। अभी ऑफ करने के बाद में दोबारा आपका नेटवर्क कम्प्लीटली आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों एक बार Hotspot और वाईफाई को कनेक्ट करके देखिए काम करता है कि नहीं। काम कर जाता है, सही बात है, काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं। थर्ड स्टेप मैं आपको बताऊंगा और ये थर्ड स्टेप जो है दोस्तों, थर्ड स्टेप के ज़रिए से आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होना चाहिए हंड्रेड परसेंट। यहाँ पे आपको थर्ड प्रॉब्लम क्या है, थर्ड सॉल्यूशन आपको सेटिंग्स पे जाना है, मोर पे चले जाइए, मोर सेटिंग्स पे नेटवर्क सेटिंग रीसेट पे चले जाइए। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं वाईफाई, आपका वाईफाई जो कि Hotspot भी वाईफाई के अंदर में ही आता है, ठीक है। और आपका मोबाइल डाटा और ब्लूटूथ का आपका ऑप्शन दिया गया है। आपको एकदम नीचे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा रीसेट सेटिंग्स, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और आपका यहाँ पे जो भी आपका पासवर्ड है वो आपको स्क्रीन पे भर देना है। तो यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक कर देना है, तो आपका network settings has been reset. तो आपका यहाँ पे वाईफाई और Hotspot का सेटिंग्स जो है वो रीसेट हो चुका है। अभी दोस्तों जाके आप अपना वाईफाई को ऑन कीजिए, Hotspot को ऑन करके आप कनेक्ट करने का ट्राई कीजिए, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाना चाहिए, ठीक है। ये तीन करने के बाद में डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। बाय एनी चांस यदि आपका प्रॉब्लम फिर भी फिक्स नहीं हो पा रहा है तब आप जो है सेटिंग्स पे चले जाइए और एकदम नीचे चले आइए, इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन पे चले जाइए, इंस्टॉल्ड ऐप्स पर, और यहाँ पे आपको सर्च करना है सिस्टम लॉन्चर, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम ढूंढ लेते हैं system launcher, S Y S T M system launcher. इसके ऊपर क्लिक करके स्टोरेज में चले जाइए और क्लियर डाटा में क्लिक करके क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। ये करने के बाद में दोस्तों आपको वापस जाना है, वापस चले जाइए और मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिएगा और चेक कीजिए आपका वाईफाई और हॉटस्पॉट काम करता है कि नहीं। काम आपका डेफिनेटली कर जाना चाहिए। बाय एनी चांस फिर भी आपका प्रॉब्लम आ रहा है नेटवर्क और हॉटस्पॉट पे, आपका ब्लूटूथ, ब्लूटूथ नहीं, आपका हॉटस्पॉट और वाईफाई पे, तब आपको क्या करना है, लास्ट ऑप्शन एक है दोस्तों, आपको एक बार अपना मोबाइल जो है अबाउट फ़ोन पे चले जाइए और सिस्टम अपडेट एक बार चेक कीजिए। कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तों हम अपना मोबाइल में जो है सिस्टम अपडेट आया हुआ रहता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिस्टम के अंदर, और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं फ़ोन, ऐप लॉक और लॉक स्क्रीन स्टेटस बार, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपको जो है अपडेट आया हुआ है। तो ये आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। ये अपडेट नहीं करने पर भी हमें अपने नेटवर्क में, वाईफाई में, हॉटस्पॉट में प्रॉब्लम बहुत आता है। तो ये अपडेट करने के बाद में दोस्तों आपका डेफिनेटली प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.